म्रदुभाशी विशेश में आपका स्वागत है सावन के महा में शियो भक्त भोले भंडारी की भक्ती में डूबे रहते हैं और दूर दराज से लोग भोले नात के प्रसिद एवं विशेश्ट मंदिरों के दर्शन करने पहुचते हैं जिनकी कथाएं बेहत अदभूट हैं आज आपको म्रदुभाशी विशेश में बताएंगी ऐसे मंदिरों के बारे में मध्य प्रोदेश के भोचपूर में भोजीश्वर मंदिर नाम से प्रसिद एक विशार शिव मंदिर है जहां विशार शिवलिंग एक ही पत्थर से निर्मित है ये विश्व का सबसे बड़ा प्राचीन शिवलिंग माना जाता है तो कीजिए इस अदभूट शिवलिंग के दर्शन मध्य प्रदीश की राजधानी भोपाल से 32 किलोमीटर दूरिस्थित है भोचपूर जहां की पहाडी पर एक विशाल अधूरा शिव मंदिर है जिसे भोजीश्वर मंदिर के नाम से जाना जाता है कहा जाता है किस शिव मंदिर का निर्माण परमारवश की प्रसिद्ध राजा भोज द्वारा किया गया था मंदिर में स्थापत शिवलिंग एक ही पत्थर से निर्मित विशु का सबसे बड़ा शिवलिंग है जिसकी लंबाई साड़े पांच मीटर है मंदिर की विशेश्ता है कि इसका निर्माण सिर्फ एक रात में किया गया था हालक इसका निर्मान अधूरा क्यों रखा गया इस बात का इतिहास में भी कोई पुखता प्रमान नहीं है मंदर के पीछे के भाग में बनी धलान का उपयोग मंदर के निर्मान में विशाल पत्थरों को ढूने के लिए किया गया था जुजबात का प्रमान है कि सतर टन भार वाले विशाल पत्थरों को मंदर के शिर्ष तक कैसी पहुँचाया गया यहां वर्ष में दो बार वाशिक मीली कायजन किया जाता है जो मगर सक्रान्ती वो महा शिवरात्री पर्व की समय होता है बक्तों की आस्थक इस केंद्र में भगवान शिव की पूजा अर्चना करने का ढंग भी बिलकुल अनोखा है यहां अभिशेक दर्ती पर खड़े होकर नहीं किया जाता बलकि शिवलिंग का अभिशेक और पूजन इसकी जलहरी पर चड़कर ही किया जाता है भगवान भूलेनात की मंदिरों का भी महात्मय उनकी भाती ही अद्भूत है तो एक तरव जहां आपने देखा लोग इस विशार शिवलिंग का पूजन करने काफी दूर दराज से आते हैं वहीं भारत में एक अनूखा शिर मंदिर भी है जो उत्राखन के दहरादून में स्तित है जहां भगवान भूलेनात की दर्शन करने के लिए दूर दूर से शथालू आते हैं लेकिन उनकी पूजा नहीं कर पाते हैं देखी हमारी ये खास रिपोर्ट जी हां या नूखा मंदिर उत्तराखन की राजधानी डहरादून से 70 किलोमीटर दूर एक कजबा है थल जिससे लगभग 6 किलोमीटर दूर एक गाफ सभा बलतिर में स्थित है जो हतिया देवाल के नाम से प्रस्तित है इस मंदिर को अभिशप्त शिवाले कहा जाता है लेकिन फिर भी पोले के भग दर्शन करने के लिए दूर दूर से आते हैं और इसकी अनूठी कारीगरी को सरहाते हैं लेकिन यहां भगवान की पूजा नहीं करते क्योंकि ऐसी मानिता है कि जो कोई भी इसकी पूजा करेगा उसके लिए फलदायक नहीं होगी बलकि इसकी दोशपूर्ण मुर्ती का पूजन अनिष्ट कारक भी हो सकता है इसकारण इस मंदिर के दर्शन के लिए आने वाले लोग उसकी चौखट को भी नहीं लांगते इस मंदिर में भक्त मन्नती तो मांगते हैं पर कोई कभी भी यहां एक लूटा जल तक नहीं चड़ाता है और नहीं पुश्प अर्पित करता है यह मंदिर अपने आप में खासा महत्व रखता है मानिता है कि यह मंदिर एक हाथ से बना हुआ है लेकिन मुर्तिकार ने शिवलिंग का अर्गा उल्टी दिशा में बना दिया जिसके बाद उसे ठीक करने का बहुत प्रयास किया गया पर अर्गा सीधा नहीं हुआ आखिरकार पंडितों ने घोशना की कि जो कोई भे शिवलिंग की पूजा करेगा उसके लिए फलदायक नहीं होगा तब से यहाँ पूजा की सक्त मना ही है लेकिन भूले की भक्त, बनमी, भक्ती रमा कर दूसरी भगवान भूलेनात की दर्शन करते हैं उनका नाम लेते हैं और शिव का इसमरण कर उन्हें पूजते हैं ओम नमाशिवाई